मुख्यमंत्री ममता बनर्जी रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के लिए अयोध्या तो नहीं गई, लेकिन कोलकाता में कालीघाट मंदिर में पूजा अर्चना कर बड़ा संदेश देने की कोशिश की।
मंदिर में पूजा अर्चना करने के बाद ममता गुरुद्वारे में मत्था टेकने पहुंच गई। इसके बाद ममता ने सद्भावना रैली निकाली। रैली को संबोधित करते हुए ममता ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। ममता ने कहा,
मैं चुनाव से पहले धर्म का राजनीतिकरण करने में विश्वास नहीं करती। बीजेपी भगवान राम के बारे में बात करती है, लेकिन देवी सीता के बारे में नहीं बोलती, क्योंकि उनकी पार्टी महिला विरोधी है। मुझे इसकी परवाह नहीं है कि कौन किसकी पूजा करता है। मुझे देश में बेरोजगारी से दिक्कत है। बीजेपी बताए कि देश का पैसा कहाँ गया।
इंडिया गठबंधन को लेकर भी ममता बनर्जी ने बड़ी बात कह दी। वामदलों के साथ ममता ने कांग्रेस पर भी निशाना साधा। ममता ने कहा,
वाम दल विपक्षी गठबंधन के एजेंडा पर नियंत्रण करने की कोशिश कर रहा है। मेरी तरह भाजपा को कोई सीधी टक्कर नहीं दे रहा। मैंने विपक्षी दलों की बैठक में गठबंधन का नाम इंडिया रखने का सुझाव दिया था। जब भी बैठक में शामिल होती हूँ तो देखती हूँ कि वाम दल उसे नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं उन लोगों से सहमत नहीं हो सकती जिनके खिलाफ मैंने चौंतीस साल तक संघर्ष किया।